नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को जो आप लोग वीडियो को इतना सारा प्यार दे रहे हैं और वीडियो को शेयर कर रहे हैं। तो आज के वीडियो में हम लोग करने वाले हैं प्रैक्टिस सेट 21 UP Police Constable एग्जाम के लिए जनरल नॉलेज यानी सामान्य ज्ञान। तो चलिए दोस्तों, आज के सबसे पहले क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। और सबसे पहला क्वेश्चन आपका दीवान ए अर्ज विभाग संबंधित था। ऑप्शन ए देखिएगा शाही पत्राचार से, बी है विदेश विभाग से, सी है रक्षा विभाग से और डी है वित्त विभाग से। तो क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C. Option number C यानी जो दीवान ए अर्ज विभाग है वो किससे संबंधित है? तो रक्षा विभाग से संबंधित है। और इसकी स्थापना किसने किया था? तो इसका स्थापना दोस्तों बलबन ने किया था, बलबन ने करवाया था। आगे देखेंगे question number two. Question number two है आपका नालंदा बिहार का विध्वंस किसने किया था? ऑप्शन ए देखिएगा बख्तियार खिलजी ने, बी है कुतुबुद्दीन ऐबक ने, सी है मोहम्मद बिन तुगलक ने और डी है अलाउद्दीन खिलजी ने। तो क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी बख्तियार खिलजी ने क्या किया था? नालंदा विश्वविद्यालय को विध्वंस कर दिया था। और नालंदा जो विश्वविद्यालय है दोस्तों प्राचीन काल में शिक्षा व ज्ञान का प्रसिद्ध केंद्र हुआ करता था। किसके लिए? तो शिक्षा व ज्ञान के लिए, शिक्षा व ज्ञान का प्रसिद्ध केंद्र था। इसकी स्थापना अगर आपसे पूछा जाए तो इसका स्थापना दोस्तों गुप्त शासक कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा करवाया गया था। क्या लिख रहे हैं भाई साहब? इसका स्थापना दोस्तों गुप्त शासक कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा, कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा करवाया गया था। आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री पे हम लोग। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा, भारतीय संविधान दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन ए देखेंगे दोस्तों 26 अक्टूबर को, बी है 26 जनवरी को, सी है 26 नवंबर को और डी है 15 अगस्त को। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C. Option number C यानी जो आपका संविधान दिवस है प्रत्येक साल 26 नवंबर को मनाया जाता है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें, संविधान की प्रस्तावना में 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास का उल्लेख उसी दिन के रूप में किया गया था, किया गया है जिस दिन भारत के लोगों ने संविधान को अपनाया था। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, question number four, very very most important question है। क्वेश्चन नंबर फोर नोट लगा लीजिएगा इस क्वेश्चन के आगे। क्वेश्चन नंबर फोर है दोस्तों, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द किस संशोधन के तहत जोड़ा गया? ऑप्शन ए देखिएगा बयालीसवां बयालीसवां संशोधन, बी है चौवालीसवां संशोधन, सी है छियालीसवां संशोधन और डी है चौहत्तरवां संशोधन। तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी भारतीय संविधान की प्रस्तावना में देखिएगा, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के द्वारा, कब? तो उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा समाजवादी धर्मनिरपेक्ष, धर्म निरपेक्ष और अखंडता सब जोड़ा गया था, अखंडता सब जोड़ा गया था। कहीं कहीं आपसे पूछा जाएगा कभी कभी कि किस संविधान संशोधन के तहत भारतीय संविधान की प्रस्तावना में अखंडता जोड़ा गया, फिर कभी पूछेगा आपसे धर्मनिरपेक्ष कब पूछा गया, इस तरह से पूछेगा, तीन तरह के क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो आप यहीं पे याद रख लीजिए कि बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता जोड़ा गया ताकि एक ही तीर से बाकी सबका काम चल जाए, <clears throat> तीनों का निशाना हो जाए आपका। देखेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव, मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित होता है। ऑप्शन ए देखिएगा यकृत में, बी है त्वचा में, सी है फेफड़े में और डी है गुर्दे में। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी मानव शरीर में जो विटामिन ए है वो कहाँ पे कहाँ पे भंडारित होता है, कहाँ पे संचित होता है, तो यकृत में होता है। और थोड़ा सा जानिएगा विटामिन ए का दोस्तों रासायनिक नाम क्या है, तो रेटिनॉल है। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है, रेटिनॉल है। और जो विटामिन ए है वो किसमें घुलनशील है, तो वसा में घुलनशील है, वसा में घुलनशील। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा वे कौन कौन से विटामिन हैं जो जल में घुलनशील हैं और वे कौन से विटामिन हैं जो वसा में घुलनशील हैं। तो आपके जानकारी के लिए थोड़ा सा यहाँ पे रुकना चाहेंगे ताकि एक क्वेश्चन आपका सही हो सके। देखिएगा ए, ए, डी, ई और के, ये सब किसमें है, तो वसा में घुलनशील हैं। और बाकी जो आपका बी और सी है वो किसमें घुलनशील है, तो जल में घुलनशील है। ठीक है। <clears throat> और इसकी कमी से क्या होता है, विटामिन ए की कमी से दोस्तों रतौंधी रोग हो जाता है। रतौंधी रोग क्या हो जाता है, हो जाता है। और इसकी प्राप्ति के लिए क्या करना चाहिए आपको, तो इसकी प्राप्ति के लिए आपको दूध, मक्खन, अंडा, मछली का तेल इत्यादि खाना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स, अठारह सौ सत्तावन में भारत का गवर्नर जनरल कौन था? जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था उस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? <clears throat> माफ करिएगा, ऑप्शन ए देखिएगा बेलेजली, बी है डलहौजी, सी है कैनिंग और डी है मिंटो। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी जब अठारह सौ सत्तावन में का विद्रोह हुआ था तो उस समय भारत का गवर्नर जनरल था लॉर्ड कैनिंग, लॉर्ड कैनिंग। एक क्वेश्चन आपसे यहीं पे पूछ लिया जाता है। और <clears throat> जब यहाँ पे विद्रोह हुआ था अठारह सौ सत्तावन में तो इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो याद रखिएगा दोस्तों पामहर्स्टन, पामहर्स्टन। नेक्स्ट देखते हैं question number seven. Question number seven है आपका, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन किसके द्वारा किया गया है? ऑप्शन ए देखेंगे एओ ह्यूम, पूरा नाम हो जाएगा दोस्तों एलन ऑक्टेवियन ह्यूम। बी देखिएगा अल्फ्रेड वेब, सी है जॉर्ज यूल और डी है दादा भाई नौरोजी। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, यानी ए ह्यूम, जिसका नाम है एओ, जिसका पूरा नाम है एलन ऑक्टेवियन ह्यूम। ये कौन थे? तो एक अंग्रेज प्राप्त आईसीएस अधिकारी थे और एक क्या थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के क्या थे, संस्थापक थे।
इन्हीं के द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन किया गया। देखेंगे क्वेश्चन नंबर एट, किस मुगल बादशाह की मृत्यु पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरकर हो गई थी? ये क्वेश्चन बार बार आपसे पूछा जाता है। ऑप्शन ए देखिएगा अकबर की, बी है हुमायूं की, सी है जहांगीर की और डी है औरंगजेब की। तो क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी हुमायूं का था। जब पुस्तकालय की सीढ़ियों पर से उतर रहा था, दीन पनाह के पुस्तकालय की सीढ़ियों पर से उतर रहा था, वहीं से गिरकर इसकी मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट देखेंगे question number nine. Question number nine है आपका, उत्तर प्रदेश में स्थित भीतरगांव मंदिर। और क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि भीतरगांव मंदिर है कहाँ पे, तो याद रखिएगा दोस्तों कानपुर में है। तथा दशावतार मंदिर ये कहाँ पे है? देवगढ़ झांसी ललितपुर में है। किस वंश से संबंधित है? ऑप्शन ए देखिएगा गुप्त से, बी है मौर्य से, सी है शुंग से और डी है कुषाण से। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, इन जो दो, ये जोन ये दोनों मंदिर हैं वो दोनों गुप्त वंश से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस है आपका, राज्य सरकारों का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? ऑप्शन ए देखेंगे मुख्यमंत्री, बी है राज्यपाल, सी है अध्यक्ष और डी है उच्च न्यायालय का न्यायाधीश। तो क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number B. Option number B कौन होता है? तो राज्यपाल होता है। राज्य सरकारों का संवैधानिक प्रमुख राज्यपाल होता है। और आपके जानकारी के लिए थोड़ा सा बताएंगे हम, संविधान के अनुच्छेद एक सौ चौवन के अनुसार, संविधान के अनुच्छेद एक सौ चौवन के अनुसार राज्य सरकारों का संवैधानिक प्रमुख कौन होगा? राज्यपाल होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे question number eleven. Question number ग्यारह, एशिया का सबसे बड़ा जलप्रपात हुंडरू किस जगह के पास है? ऑप्शन ए देखेंगे रांची, बी है हजारीबाग, सी है जमशेदपुर और डी है बोधगया। तो क्वेश्चन नंबर अलेवन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी एशिया का जो सबसे बड़ा जलप्रपात हुंडरू जलप्रपात है वो कहाँ पे है? तो रांची के समीप है। कहाँ पे? रांची से 45 किलोमीटर दूर है और एक बनाया गया है किस पर? तो स्वर्ण रेखा नदी पर, स्वर्ण रेखा नदी पर हुंडरू जलप्रपात बनाया गया है। मैं आशा करता हूं कि क्वेश्चन आपको समझ में आ रहा होगा, नहीं समझ में आएगा तो कमेंट करके जरूर पूछिएगा। क्वेश्चन नंबर बारह देखिएगा, विश्व की सबसे ऊंची चोटी किस प्रकार के पर्वतों में पाई जाती है? ऑप्शन ए देखेंगे दोस्तों प्राचीन मोड़दार पर्वत, बी है नवीन मोड़दार पर्वत, सी है अवशिष्ट पर्वत और डी है ब्लॉक पर्वत। तो क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number B, option number B यानी नवीन मोड़दार पर्वत। और विश्व की सबसे ऊंची चोटियां नवीन मोड़दार पर्वत, नवीन मोड़दार वलित पर्वत में पाई जाती हैं। इसका उदाहरण देख देख लेते हैं। तो हिमालय का नाम सुने होंगे और एंडीज का नाम सुने होंगे आप, ये सब क्या है? ये सब दोनों नवीन मोड़दार पर्वत के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह, दिल्ली के किस सुल्तान ने सबसे ज़्यादा नहरों का निर्माण किया था? ये क्वेश्चन आपका पीछा नहीं छोड़ेगा, ये छोटे से लेकर के बड़े एग्जामों तक हमेशा देखने को मिलता रहता है। ऑप्शन ए देखिएगा फिरोज शाह तुगलक, बी है इल्तुतमिश, सी है बलबन और डी है सिकंदर लोदी। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी फिरोज शाह जो तुगलक है उसने दिल्ली के सबसे ज़्यादा नहरों का निर्माण करवाया है। दिल्ली सल्तनत के सुल्तानों में सबसे ज़्यादा नहरों का निर्माण फिरोज शाह तुगलक के द्वारा करवाया गया है। और फिरोज शाह तुगलक को क्या बोला जाता है? रोजगार दिलाने वाला सुल्तान, यानी यह लोगों को क्या किया था, सबसे अधिक रोजगार दिलवाया था। और क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि सबसे अधिक दास यानी गुलाम किसके दरबार में थे, तो फिरोज शाह तुगलक के दरबार में। हालांकि ये क्या किया था, एक अलग ही दास विभाग की स्थापना किया था जिसका नाम था दीवान ए बंदगान, दीवान ए बंदगान। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, राष्ट्रपति, बस इतना ही दिया है राष्ट्रपति। ऑप्शन ए देखेंगे संसद का हिस्सा नहीं होता है, बी देखिएगा संसद का हिस्सा होता है, सी देखिएगा संसद का हिस्सा होता है और संसद में बैठता है, और डी है संसद में वोट दे सकता है। <clears throat> तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी संसद का हिस्सा होता है बस। और क्या है, संसद में बैठ सकता है, तो संसद में बैठता नहीं है, तो संसद का हिस्सा होता है राष्ट्रपति। आपकी जानकारी के लिए बताएंगे, संसद दोस्तों तीन लोगों से मिलकर बनती है। पहले नंबर पे कौन है, लोकसभा, लोकसभा। दूसरे नंबर पे है दोस्तों राज्यसभा, और तीसरे नंबर पे आपका प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है आपका, अजातशत्रु के वंश का नाम था। ऑप्शन ए देखिएगा मौर्य, बी है हर्यक, सी है नंद और डी है गुप्त। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी जो अजातशत्रु का आप नाम सुने होंगे वो किस वंश से संबंधित है, तो हर्यक वंश से संबंधित है। इसके पिता दोस्तों हैं दोस्तों, इसके पिता हैं बिंबिसार। उसके बाद से कौन हुआ, अजातशत्रु। इसके बाद से अजातशत्रु का पुत्र कौन होता है, उदयन या उदयभद्र, उदयभद्र। ये इतना बताने की जरूरत क्यों पड़ गई हमको, तो उदयन या उदयभद्र के द्वारा क्या हुआ था, सोन एवं गंगा नदी के तट पर, सोन एवं गंगा नदी के संगम पर पाटलिपुत्र नामक नगर की स्थापना की गई थी। यह क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पर रोकना चाहेंगे आपको, जो बिंबिसार है इसे श्रोणिक बोलते हैं, जैनी लोग इसे क्या बोलते हैं, श्रोणिक इसकी उपाधि है, श्रोणिक बोलते हैं। और अजातशत्रु को दोस्तों कुणिक बोलते हैं, कुणिक बोलते हैं, कुणिक, कुणिक, ठीक है। अजातशत्रु ने क्या किया था? अपने पिता का अकाउंट क्लोज करवा दिया और गद्दी पर बैठा, ठीक है। इसीलिए हर्यक वंश को पितृहंता वंश के नाम से भी जाना जाता है। तो कैसा लगा आज का टॉपिक कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह से मज़ेदार क्वेश्चन हम आपके बीच लाते रहेंगे जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता है। और मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।